आज nag panchami है। आज वो दिन है जो साल में सिर्फ एक बार आता है और सावन में आता है। सावन के महीने में nag panchami का अपना महत्व है और आपके जीवन में भी nag panchami खास है। वो कैसे है आज आपको बताऊंगी। आज आपको nag panchami के वो 11 उपाय बताऊंगी जो एक से बढ़कर एक काम बनाते हैं। आप सुनिए और आज कर लीजिए। आज आपके बड़े सवाल का जवाब मिलेगा। आपके सपने में किसी तरह का सांप दिखाई देगा तो उसका क्या मतलब होता है, आज आपको एक बात बताऊंगी और साथ-साथ आज सावन से जुड़ी बहुत ही अहम जानकारी भी आपको दूंगी। सावन में आपके लिए क्या शुभ होगा और क्या अशुभ वो भी जानिएगा। nag panchami है और साथ-साथ सावन भी चल रहा है, तो फिर मैं आपको nag panchami का खास कनेक्शन क्या है सावन से ये बताऊंगी। 5 महा उपाय से जुड़े हुए बताऊंगी। आइए पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्या धन की कमी से कोई ज़रूरी काम रुका हुआ है? ऐसे में भगवान शिव को चावल चढ़ाएं और सावन का व्रत रखें। आज nag panchami है और आपको nag panchami पर कौन से बड़े उपाय करने हैं वो जान लीजिए। ये उपाय आपके जीवन को बदल कर रख सकते हैं। अभी आपके पास बहुत वक्त है उपाय करने का, कर लीजिएगा। अगर नहीं कर पाए तो सावन खत्म होने से पहले ज़रूर कर लीजिएगा और सोमवार को करेंगे तो और भी अच्छा है। राहु के लिए रुद्राष्टाध्यायी आप जो है इसका पाठ करें। बहते हुए पानी में तांबे का एक टुकड़ा डेली बहाएं। इसे लगातार 40 डेज तक करना होगा। किसी ज़रूरतमंद को रेगुलरली 40 डेज तक मूली का दान करें। 8 शनिवार तक नारियल को पानी के पास छोड़ दें। एक नारियल और 11 साबुत बादाम आपको एक लाल कपड़े में बांधकर सैटरडे के दिन मिट्टी में दबाना है। हर बुधवार को 10 ग्राम धनिया किसी गरीब को दान करें। रात को सोते वक्त सिरहाने थोड़े से जौ और सुबह पक्षियों को खिलाएं। गणेश जी की स्तुति करें और घर में पीले रंग के फूल लगाएं। हर मंगलवार और शनिवार आटे में चीनी मिलाकर चींटियों को खिलाएं। हर शनिवार को तिल और जौ का दान करें। अष्ट धातु का कड़ा दाहिने हाथ में पहने और भोजन रसोई में ही करें। आइए बात करेंगे आज nag panchami पे दूसरे महा उपाय की। सवाल ध्यान से सुनिए। क्या लंबे समय से संतान प्राप्ति नहीं हो रही है? डॉक्टर की सलाह लें, साथ-साथ आप ये उपाय भी कर सकते हैं। सावन में आपको क्या करना है, भगवान शिव को गेहूं चढ़ानी है। nag panchami के दिन आपने कई दर्शकों की एक उलझन का समाधान कर देती हूँ। मुझसे दर्शक अक्सर पूछते हैं कि उन्हें सपने में सांप दिखते हैं, नाग दिखते हैं, कई तरह के दिखते हैं, इसका क्या मतलब होता है? चलिए आपको इसका मतलब बता देती हूँ। अगर आपको सपने में हमेशा काला नाग दिखता है तो आपको सपने में काटने को आता है या पीछा करता है तो समझ जाइए कि आपको काल सर्प दोष लगा हुआ है। इसके लिए शांति के लिए पूजा करें, नहीं तो आपके कामों में रुकावटें ले आएंगे।
अगर आपको सपने में भूरा रंग का नाग दिखता है तो समझ जाना कि आपके पास भविष्य में बहुत धन आने वाला है और आपको समृद्धि भी मिलने वाली है। ये नागराज आपको बहुत कुछ दिलाने वाले हैं। अगर ऐसा सपने में आए तो सुबह उठकर शिव जी को प्रणाम करें, मंदिर में दूध चढ़ाएं। अगर आपको सपने में नाग नागिन दिखते हैं तो समझ जाइए कि आपके कुल देवता हैं। ये आपको इसलिए दिखते हैं ताकि आप अपने घर पर उनका मंदिर बनाएं जहां पूरे घर के लोग उनकी पूजा को करें। और ऐसा दिख रहा है तो जल्दी से एक मंदिर बनाइए और नाग नागिन की प्रतिमा लगाकर पूजा करें, फिर देखना घर में कैसे समृद्धि आती है। अगर आपको सपने में दो मुंह वाला सांप दिखता है तो ये एक बहुत बुरा संदेश है। इसका मतलब ये है कि आपको बहुत जल्दी किसी दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है, इसीलिए मंदिर में जाकर महामृत्युंजय का पाठ करें और दूर की यात्रा ना करें। अगर आपको सपने में सुनहरे रंग का सांप, गोल्डन सांप दिखता है तो उसके साथ मंदिर में कोई धर्मस्थान में या फिर शिवलिंग को समझ जाइए और अपने आप नाग देवता या फिर भगवान शिव से आप कोई मनोकामना मांगी थी और हो सकता है आपने नाग चढ़वाने की बात कही हो जो पूरी नहीं की हो, समझ जाना कि ये मनोकामना का सपना है। अगर आपको लगातार सपने में सांप के दांत दिख रहे हैं तो आपको काट रहे हैं, समझ जाएं कि आपको ऐसी कोई बीमारी होने वाली है जो अपने में नागराज आपको पहले ही बता रहे हैं। सपने में पांच मुंह वाले सांप को देखने का मतलब ये है कि बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है, कोई विपदा भी आ सकती है। अगर आपको सपने में बिल्कुल काला नाग दिखाई देता है जिसकी आंखें बड़ी हों और वो आपको घूर रहा हो तो समझ जाना चाहिए कि ईश देवता की आप पूजा नहीं कर रहे हैं, इसीलिए वो नाराज़ हो रहे हैं, आपसे चाह रहे हैं कि कनेक्शन वापस बनाएं। अगर आपको सपने में पीला सांप दिख रहा है तो बहुत जल्द घर छोड़कर जाना पड़ेगा, मतलब कि आपको विदेश यात्रा का करने के योग बन रहे हैं जिसमें सफलता मिलने वाली है, इसीलिए पीला नाग आपको संदेश देने आता है। सपने में अगर हरा सांप दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए कि आपके दिन बदलने वाले हैं। आप बेरोजगार हैं तो ऐसा रोजगार मिलने वाला है जो कि ना सिर्फ आपको धन देगा बल्कि आपको नाम भी देगा। हरा सांप दिखने वाले लोगों को सरकारी नौकरी के योग भी बनते हैं, ये भी ये संदेश होता है और उनके कष्ट भी दूर होते हैं। अगर आपको सपने में अजगर दिखाई दे और आपके शरीर को ज़ोर से मतलब लपेटे हुए हैं और उन पर रेंग रहा है या बॉडी पर रेंग रहा है तो ये बहुत शुभ है। इसका मतलब ये कि आपका भाग्य बदलने वाला है और आपको बहुत धन मिलने वाला है। सपने में सफ़ेद सांप दिखाई दे तो आप उस सपने को सपना ना समझें। सफ़ेद सांप बहुत ही पवित्र इंसान को दिखाई देता है और इसके दिखने का मतलब ये है कि आपके पूर्वजों ने कहीं आपके नाम में कुछ कुछ इस तरह से आशीर्वाद दिया है जो आपको अब ब्लेसिंग्स के रूप में मिल रहा है। अगर आपके सपने में आपको रंगीला सांप दिखे तो आप आने वाले समय में एक बहुत बड़े आदमी बनने का योग है। सांप बहुत ही कम और बहुत ही भाग्यशाली लोगों को दिखाई देता है। अगर सपने में लाल सांप, रेड कलर का सांप दिखे तो इसका मतलब ये है कि आप किसी से धोखा या विश्वासघात आपको मिल सकता है, इसलिए आपको संभल कर रहने की ज़रूरत है। साथ ही किसी के साथ अगर मिलकर काम शुरू किया है तो वो इंसान भी आपको धोखा दे सकता है, इसीलिए सावधान हो जाएं।
जानते हैं आज का तीसरा महा उपाय क्या है? सवाल ध्यान से सुनिए। सवाल ये है कि क्या आपके घर में, मतलब या आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो पूरी नहीं हो पा रही है? 21 बिल पत्रों पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाने से आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। आपको Nag panchami के उपाय बता देती हूँ, क्योंकि आज रात तक का समय आपके पास है। Nag panchami पर काल सर्प दोष दूर करने के उपाय बताने जा रही हूँ। वैसे तो कई तरह के काल सर्प दोष होते हैं, आप घर के पास किसी पुरोहित को कुंडली दिखाकर अपने काल सर्प दोष की जानकारी दे दीजिएगा, फिर मेरे बताए उपाय कीजिएगा। मैंने आपको कुछ ही दिन पहले भी बताया था, लेकिन अगर कुछ रह गया है तो आज से बेहतर दिन और हो ही नहीं सकता, इसीलिए ध्यान से सुनिए। जिन लोगों को काल सर्प दोष है और ख़ास तौर पे कुलिक काल सर्प दोष है, ऐसे लोगों को दो रंगों वाले कंबल और गर्म कपड़े ज़रूरतमंदों को दान करने चाहिए। वासुकी काल सर्प दोष है अगर, तो Nag panchami के दिन यानी कि आज के दिन लाल धागे में तीन, आठ और नौ रुद्राक्ष डालकर धारण करें। अनंत काल सर्प दोष है आपको, तो Nag panchami के दिन एक मुखी, आठ मुखी और नौ मुखी रुद्राक्ष धारण करें। तक्षक काल सर्प दोष है तो Nag panchami के दिन ग्यारह नारियल को बहते हुए जल में प्रवाहित करें, चावल का दान करें। ककोटक काल सर्प दोष है आपको, तो पास ही के शिव मंदिर में जाकर पूजा करें और भोग लगाएं। इस दिन आठ तरीके के फूल नदी के पास छोड़ें। शंखचूड़ कालसर्प दोष है आपको, तो आठ मुखी, नौ मुखी रुद्राक्ष धारण करें। महापद्म कालसर्प दोष है आपको, तो हनुमान जी के मंदिर में सुंदरकांड का पाठ करें। शंखपाल कालसर्प दोष है आपको, तो दूध से रुद्राभिषेक करें। पद्म कालसर्प दोष है आपको, तो चालीस दिनों तक माँ सरस्वती की चालीसा का पाठ करें, पीले वस्त्र का दान करें। घातक कालसर्प दोष है आपको, तो पीतल के बर्तन में गंगा जल भरकर पूजा स्थान पर रखें। विषधर कालसर्प दोष है आपको, तो परिवार के सदस्यों की संख्या के बराबर नारियल को पानी के पास में छोड़ दें, नदी को पोल्यूट नहीं करें। और शेषनाग कालसर्प दोष है आपको, तो, तो Nag panchami की रात्रि यानी कि आज की रात्रि आपको लाल कपड़े में सौंफ बांधकर बेड साइड में रखकर सोना है और सुबह उठकर उसको नदी के पास छोड़ देना है। अब हम जानेंगे क्या है आज का चौथा महा उपाय। सवाल ध्यान से सुनिए। क्या आपकी शादी में कोई अड़चन आ रही है? किसी भी सोमवार को शिवलिंग पर केसर मिला हुआ दूध चढ़ाएं, ये तकलीफ खत्म होगी। अब Nag panchami भी है और साथ साथ सावन का तीसरा सोमवार भी है। Nag panchami और सावन दोनों कहीं ना कहीं शिवजी की वजह से आपस में जुड़े हैं। तो चलिए राशि के हिसाब से सावन आपके लिए कैसा रहेगा वो जानिए, और जिस राशि के साथ कुछ अशुभ होने वाला है उसका उपाय भी बताने वाली हूँ।
मेष राशि के भक्तों के लिए पारिवारिक विवाद बढ़ सकते हैं। संपत्ति से जुड़ी कुछ समस्याएं हैं सामने आ सकती हैं। मेष राशि के भक्तों को ओम नमः शिवाय की तीन माला का जाप करना चाहिए। वृषभ राशि के लिए ये महीना जो है ये अच्छा रहेगा। शोहरत बढ़ेगी, सफलता मिलेगी। पूरे महीने भगवान शंकर की कृपा होगी। मिथुन राशि के भक्तों के लिए सावन का महीना सामान्य रहेगा। आर्थिक समस्या को दूर करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। सावन के सोमवार को आपको यानी कि आज भगवान शिव का रुद्राभिषेक करें। पंचमुखी दीपक जलाकर ओम नमः शिवाय की ग्यारह माला का जाप करें। कर्क राशि के भक्तों के लिए सावन का महीना शुभ है। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, प्रतिष्ठा मिलेगी। हालांकि गुस्सा आपका नुकसान कर सकता है। रुद्राष्टक का तीन बार पाठ करें। सिंह राशि के भक्तों का संघर्ष बढ़ेगा, अनचाहे खर्चों का सामना करना पड़ेगा। पैसों के लेन देन में सावधानी बरतें। रुद्राक्ष की माला से शिव गायत्री का पाठ करें। कन्या राशि के लोग जो हैं इनके लिए महीना उत्तम है। धन लाभ बढ़ेगा और कामों में सफलता मिलेगी। ओम नमः शिवाय की एक माला का जाप करें। शिवरात्रि पर रुद्राभिषेक करें। अभी तो छह राशियों की बात करी है, छह राशियों की बात बाकी है। सावन में कैसे रहने वाला है बाकी का आप लोगों का राशिफल बताती हूँ। शो के आखिर में आज आपको पांचवा महा उपाय बताती हूँ। क्या मनचाहा जीवन साथी मिलने में दिक्कत आ रही है? बेला के फूल से भोलेनाथ की विधि विधान से पूजा करें। मैंने आपको सावन के कुछ अचूक उपाय बताए, लेकिन सिर्फ छह राशियों की ही बात करी। अब आपको आगे की छह राशियों की बात बताती हूँ। आपको सावन में राशि के मुताबिक उपाय कर लेने हैं, नहीं तो ये मौका बार-बार नहीं आएगा। तुला राशि के लिए सावन के महीने शुभ हैं। करियर में उन्नति होगी, प्रतिष्ठा मिलेगी और आत्मविश्वास बढ़ेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए ये महीना अच्छा है। धर्म की तरफ रुचि बढ़ेगी, करियर में सफलता मिलेगी। धनु राशि वाले भक्तों के लिए महीना ज़्यादा संघर्ष में बीतेगा। सेहत के प्रति सचेत रहें और गाड़ी चलाते समय सावधानी बरतें। महामृत्युंजय मंत्र की माला का तीन बार जाप करें। इसी महामंत्र से रुद्राभिषेक कराएं। मकर राशि वालों के लिए महीना ठीक ठीक रहेगा। वैवाहिक जीवन में कुछ उतार चढ़ाव आ सकते हैं। शिव गायत्री का पांच बार पाठ करें। कुंभ राशि वाले शिव भक्तों पर विरोधियों को विजय मिलेगी, मुकाबले में आगे बढ़ेंगे, सभी काम पूरे होंगे। मीन राशि वालों के लिए सावन का महीना ठीक ठीक बीतेगा। संतान पक्ष से जुड़ी कुछ समस्याएं रहेंगी, लेकिन समाधान हो जाएगा। कल आपको बताऊंगी सावन में किस चीज़ का दान करने से आप करोड़पति बनते हैं। सावन से लेकर जन्माष्टमी तक कौन सा है कृष्ण जी का मंत्र, और सावन से जुड़ी बहुत ज़रूरी बातें बताऊंगी, लेकिन ये कल। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। ओम नमः शिवाय।